जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं आप सभी लोगों का दोस्त संचित, और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं निफ्टी एंड बैंक निफ्टी में हम मंडे को किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, यूएस मार्केट में फ्राइडे को जो जॉब डेटा है उसके बाद किस तरीके का माहौल यूएस मार्केट में बन रहा है, डेटा किस हिसाब से बन रहा है, वीकली टाइम फ्रेम पे क्या चार्टिकली हम लोग देख सकते हैं, सारी चीज़ें इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं लगभग फोर थाउजेंड लाइक्स, जो कि आप पूरा कर ही देंगे। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहली चीज़ अगर हम यहाँ पे बात करते हैं अमेरिकन मार्केट्स की, क्योंकि मेन फोकस में यही रहेंगे, जिसकी वजह से एक मिक्स्ड बैग डे हमें देखने को मिला। डाउ एक बार के लिए ढाई सौ से तीन सौ पॉइंट नीचे चला गया था, नैस्डैक भी ढाई सौ तीन सौ पॉइंट नीचे चला गया था, बट लोअर लेवल से डाउ जोन्स में एक अच्छी रिकवरी हमें आती हुई दिखाई दी। डाउ लगभग तीन सौ पॉइंट रिकवर होकर फ्लैट बंद हुआ, नैस्डैक लगभग दो सौ पॉइंट रिकवर होकर सौ पॉइंट नीचे बंद हुआ है फ्यूचर्स में। अगर आप प्रोविजनल जो स्पॉट वाला प्राइस है उसकी बात करते हैं तो नैस्डैक वहाँ पे बेटर इंप्रूवमेंट के साथ बंद हुआ है। तो एक चीज़ जो अब हमें ध्यान में रखनी है, ये क्यों हुआ, जो यूएस का जॉब डेटा आया था वो अराउंड एक्सपेक्टेशन थी कि लगभग 250 के जॉब जो है वो यूएस मार्केट में ऐड होंगी और अनएम्प्लॉयमेंट रेट एंड जो है वो अनचेंज रहेगा। बट यूएस में जो जॉब ऐड हुई वो जितनी एक्सपेक्टेशन थी उससे डबल जॉब ऐड हुई। इससे क्या निष्कर्ष निकाला मार्केट ने? अभी मार्केट बिल्कुल कंफ्यूज स्टेट में है। क्यों? क्योंकि एक तरफ जहां रिसेशन की बातें हो रही थी, वहाँ पे यूएस मार्केट में इतना स्ट्रॉन्ग जॉब डेटा आया है, अनएम्प्लॉयमेंट रेट जो है वो 3.5% आ गई है, प्री पेंडेमिक लेवल के आसपास अनएम्प्लॉयमेंट रेट पहुंच चुकी है। तो उस वजह से जो रिसेशन की बातें हैं, रिसेशन का फियर है, वो अब थोड़ा कम होता हुआ मार्केट्स में दिखाई दे रहा है। बट उसी के साथ एक चीज़ जो मार्केट में दिखाई दे रही है, अब समझ में आ रहा है, जो निकल के आ रहा है एक डर, वो है एग्रेसिव फेड रेट हाइक का। कुछ चीज़ें, कुछ बातें जो वहाँ के एक्सपर्ट्स द्वारा करी जा रही हैं, उसके हिसाब से जो सितंबर में फेड की मीटिंग होनी है, वहाँ पे हम लोगों को फेड की तरफ से एक बहुत एग्रेसिव रेट हाइक जो है वो देखने को मिल सकता है। तो इस वजह से अमेरिकन मार्केट्स मिक्स्ड बैग बंद हुए, उन्हें क्लियर डायरेक्शन समझ में नहीं आई और इस वजह से सारी दिक्कत हमें अमेरिकन मार्केट्स में देखने को मिली है। अब वीकली टाइम फ्रेम पे चार्ट हम देखें और उसके बाद एफ एन ओ डेटा और साथ ही में जो ऑप्शन चेन डेटा है वो देखें। उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। 91,000 से ज़्यादा मेंबर्स हमारे ग्रुप में ऑलरेडी एडेड हैं, तो आप भी इस ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं। इसके अलावा अगर आप किसी भी ग्रुप में एडेड हैं तो प्लीज़ वहाँ से एग्जिट कर जाइए, फेक ग्रुप्स बहुत बने हुए हमारे नाम से। इसके अलावा अगर आप किसी भी ग्रुप में हैं तो वहाँ से आप एग्जिट कर जाइए प्लीज़। सबसे पहले हम लोग डॉलर इंडेक्स का चार्ट देख लेते हैं और इसमें अगर हम देखें तो ये वीकली टाइम फ्रेम के सारे चार्ट हम देख रहे हैं क्योंकि हम वीकली एनालिसिस यहाँ पे करने वाले हैं। तो निफ्टी और बैंक निफ्टी के चार्ट पे हम आए, उससे पहले डॉलर इंडेक्स के चार्ट देखना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर डॉलर की स्ट्रेंथ बढ़ेगी तो वो डेफिनेटली इमर्जिंग मार्केट्स के लिए एक नेगेटिव क्यू होगा, करेंसीज़ के लिए नेगेटिव क्यू होगा और इस वजह से हमारी करेंसीज़ के ऊपर थोड़ा प्रेशर पड़ेगा। तो एक इंपॉर्टेंट जो प्रीवियस स्विंग है वहाँ से डॉलर इंडेक्स ने बाउंस दिया है। तो जब तक 105.4 का लेवल ऑन the down side में नहीं टूटता है तब तक हम लोगों को डॉलर इंडेक्स में बड़ी स्ट्रेंथ देखने को नहीं मिलेगी और बड़ी वीकनेस देखने को नहीं मिलेगी। तो ये लेवल, ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट हमें ध्यान में रखना चाहिए। डाउ जोन्स की वीकली टाइम फ्रेम की बात करता हूँ तो 32,700 का लेवल मैंने आपको बोला था एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है। यहाँ पे एक kind of head and shoulder बना हुआ है वीकली टाइम फ्रेम पे और उसका ब्रेकडाउन यहाँ पे हुआ था। अब हम उस ट्रेंड लाइन के ब्रेकडाउन के ऊपर आ चुके हैं। एक पॉज कैंडल हम लोगों ने काइंड ऑफ बनाई है। सभी अगर हम वर्ल्ड इंडाइसिस में देखें इस हफ्ते तो एक pause candle kind of formation हमें बनते हुए दिखाई दिया है। तो अगर हम 32,700 के ऊपर बने रहते हैं बहुत अच्छी बात होगी। अगर हम 33,000 के ऊपर निकल जाते हैं देन 33,400 500 की जगह डेफिनेटली ओपन हो जाती है। देन उसके बाद बड़े टारगेट्स 34,000 तक के ओपन होते हैं, बट उनकी बात अभी हम नहीं करेंगे because we don't know Monday को किस तरीके से जो है आ, वो आ, क्या बोलते हैं जो डाउ जोन्स है वो रिएक्ट करता है, डाउ फ्यूचर्स जो है वो किस तरीके से रिएक्ट करते हैं। तो डाउ फ्यूचर्स किस तरीके से रिएक्ट करते हैं मंडे को वो देखना बहुत इंपॉर्टेंट होगा। यूएस हंड्रेड मतलब नैस्डैक की अगर हम बात करते हैं, नैस्डैक ने एक हेड एंड शोल्डर का ब्रेकडाउन दिया। ब्रेकडाउन देके रिटेस्ट करने के बाद नीचे जाने की यहाँ पे सब लोग उम्मीद कर रहे थे, बट उसने जो रिटेस्ट वाली ट्रेंड लाइन है उसको ब्रेक ब्रेकआउट दे दिया ऊपर की साइड में और अब 13,600 के आसपास आ गया है। अगर 13,600 13,500 के लेवल के ऊपर जो है वो नैस्डैक निकल जाता है यहाँ से, 13,300 माफ़ कीजिएगा, अगर इस लेवल के ऊपर निकल जाता है then there will be a big breakout और 14,000 से लेकर 14,500 तक की जगह नैस्डैक में हमें देखने को मिलेगी। डाउन साइड में अगर ये वाला लो टूटता है 12,800 का, 200 पॉइंट दूर ये ज़्यादा दूर है भी नहीं, तो दिक्कत हो जाएगी और उसके बाद देर इज़ अ चांस के कंटिन्यूएशन पैटर्न जो है हमें बनता हुआ दिखाई दे। मार्केट नीचे आया, ऊपर गया, रिटेस्ट किया और अब दोबारा नीचे जाने की यहाँ पे कोशिश करेगा। तो इंपॉर्टेंट लेवल्स जो आपको ध्यान में रखने चाहिए। अब निफ्टी की बात कर लेते हैं। निफ्टी की अगर हम बात करें तो एक रिग्रेशन चैनल में निफ्टी चल रहा था। ये जो पूरा वीकली टाइम फ्रेम पे एक पूरा बुल रन बना हुआ था उसका एक रिग्रेशन चैनल हम लोगों को दिखाई दे रहा था और मार्केट इस चैनल में ही घूमता हुआ दिखाई दे रहा था। अब मार्केट ने finally on a weekly time frame इस रिग्रेशन चैनल से ब्रेकआउट देने की कोशिश करी है on a weekly time frame. But इस हफ्ते हमें क्या देखने को मिला, दो हफ्ते की एक अच्छी रैली के बाद एक पॉज कैंडल हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिली है। तो अब आपको क्या करना है, इस पॉज कैंडल का हाई, इस पॉज कैंडल का लो आपको मार्क कर लेना है। 17,150 आप मार्क कर लीजिए, 17,140, 150, ठीक है, और 17,500।
इस हफ्ते अगर आपको पोजिशनल कोई भी पोजीशन बनानी है, क्योंकि ट्रंकेटेड वीक है, नेक्स्ट वीक भी उससे अगला वीक भी, तो छुट्टियां होंगी बीच में, तो मंथली एक्सपायरी पे आपको पोजीशन बनानी चाहिए पहली बात तो, अगर आपको कोई पोजिशनल ट्रेड लेनी है, पोजिशनल कॉल लेना है तो। बट अगर आपको कोई पोजीशन बनानी है तो 17,500 के ऊपर अगर मार्केट ब्रेकआउट देता है, you can take a position on a upside. अगर 17,150 के नीचे मार्केट जाता है तो you can take a position on the down side, क्योंकि फिर हमें एक अच्छा मोमेंटम मिलेगा। पॉज कैंडल के बाद अगर आइदर साइड ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन होता है इंडाइसिस में तो हमें एक अच्छा मोमेंटम जो है वो देखने को मिल सकता है। ये चीज़ अपने को ध्यान में रखनी चाहिए। बैंक निफ्टी की बात करते हैं तो बैंक निफ्टी एक रेजिस्टेंस एरिया के पास है। जब तक बैंक निफ्टी मेरे हिसाब से 38,200 के ऊपर एक डेली कैंडल क्लोज नहीं देता तब तक मैं बैंक निफ्टी में एग्रेसिवली लॉन्ग नहीं जाऊंगा। एसबीआई के नंबर्स भी अभी आए हैं, कुछ ज़्यादा खास नंबर्स नहीं है, मिक्स्ड बैग से नंबर्स हैं एसबीआई के अगर आप देखते हैं तो, तो उस वजह से हम लोगों को एक चीज़ उसमें भी देखनी पड़ेगी। तो ये चीज़ अब आपको ध्यान में रखनी चाहिए। तो ये अभी का पूरा picture on a weekly time frame मेरे को दिखाई दे रहा है। अब इंट्राडे चलते हैं और इंट्राडे सारी ड्राइंग्स रिमूव कर देते हैं। इंट्राडे हम किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। देखो एस जी एक्स निफ्टी ये जो बंद हुआ है ये अराउंड 130 के आसपास बंद हुआ था, तो इस वजह से आ, ये थोड़ा हमें नीचे के लेवल्स दिखा रहा है। बट ये लेवल्स अगर आप देखें जहाँ पे डाउ सेकंड हाफ में रिकवर हो गया था तो लगभग 20-30 पॉइंट का ही गिरावट दिखा रहा है। तो ज़्यादा कोई बड़ा गैप डाउन या ऐसा कुछ अभी क्या सिनेरियो नहीं बन रहा है। बट अगर फ्यूचर्स अमेरिका के डाउन रहते हैं देन डेफिनेटली वो एक बड़ा सिनेरियो हम लोगों के लिए क्रिएट कर सकता है ऑन the down side में। उससे पहले एफ आईज़ की पोजीशन क्या है वो हम देख लेते हैं एक बार के लिए। अगर आप एफ आईज़ की पोजीशन देखें, ओवरऑल बुलिश पोजीशन है। कैश मार्केट में वो 1600 करोड़ का खरीद के गए हैं, स्टॉक फ्यूचर्स खरीदे हैं उन्होंने, इंडेक्स फ्यूचर्स 10,000 करोड़ का खरीदा है, इंडेक्स कॉल वो हालांकि बेच के गए हैं अपनी कुछ कॉल्स, बट पुट भी अच्छी खासी शॉर्ट करके गए हैं, which is a good sign. तो डेटा वाइज अगर आप मेरे से पूछें तो डेटा इतना कुछ ख़राब नहीं है एफ आईज़ का। अगर मैं आपसे बात करता हूँ तो data wise the data is looking really good. बाकी uh, किस तरीके से पूरा माहौल बनता है वो अपने को देखना पड़ेगा। बट हाँ, एफ आईज़ और प्रोज दोनों पुट शॉर्ट करके गए हैं, तो सपोर्ट भी हमें लोअर लेवल्स पे देखने को मिलेगा। It's kind of a sideways data अगर आप uh, दोनों ही प्रोज और एफ आईज़ का डेटा देखते हैं तो, क्योंकि उन्होंने पुट और कॉल दोनों शॉर्ट करी हैं, तो इसका मतलब क्या है, उन्हें भी एक्सपेक्टेशन थी, जैसे अभी एस जी एक्स दिखा रहा है लगभग flat to minor negative opening एक हो सकती है, तो उस तरीके की ओपनिंग हमें होती हुई दिखाई दे रही है। ओके, तो एक चीज़ जो आपको ध्यान में रखनी है, निफ्टी का अगर हम पीसीआर डेटा देखते हैं तो 0.8 का पीसीआर है 11 अगस्त की एक्सपायरी का, ऑन the lower side है। इसका मतलब क्या है, ऊपरी स्तरों पे हमें कॉल राइटिंग ज़्यादा होती हुई दिखाई दे रही है। 17,500 एक मैसिव कॉल राइटर का जोन है अभी के लिए अगर हम बात करते हैं तो, तो 17,500 एक मैसिव कॉल राइटर का जोन है निफ्टी के अंदर। बैंक निफ्टी की बात करते हैं, 0.85 का पीसीआर है on the higher side again, और बैंक निफ्टी में अड़तीस हज़ार से ज़्यादा 38,500 पे ज़्यादा बड़ी कॉल राइटिंग हुई है। तो अड़तीस हज़ार के कॉल राइटर के पास कॉन्फिडेंस है, बट उतना कॉन्फिडेंस नहीं है जितना अड़तीस पाँच सौ के कॉल राइटर के पास है। तो दोनों ही इंडाइसेस में एक चीज़ क्लियर है, कॉल राइटर्स में ज़्यादा कॉन्फिडेंस वीकेंड पे जाने से पहले वो दिखाई दे रहा है।
और बिल्कुल जाहिर सी बात है यार, अगर चाइना ताइवान का इशू अभी भी है, वो अभी तक रिजॉल्व नहीं हुआ है, चाइना कुछ नई ड्रिल्स भी करने वाला है अराउंड येलो स्टोन येलो सी के आसपास, तो वहाँ पे एक दिक्कत का सिनेरियो जो है वो सबब बन सकता है। तो ये चीज़ अपने को ध्यान में रखनी चाहिए। अब बात करते हैं इंट्राडे लेवल्स की। इंट्राडे लेवल्स की अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो मेरे को निफ्टी को कब बाय करना है वो लेवल मेरे पास क्लियर है। निफ्टी जब तक 17,525 के ऊपर नहीं निकलता है मैं निफ्टी को एग्रेसिवली पोजिशनली बाय नहीं करूँगा, ठीक है। ये मेरा रूल सिंपल है। इस लेवल के ऊपर अगर निफ्टी निकलता है तो आप लोग एग्रेसिव जा सकते हैं, बाय कर सकते हैं। टारगेट्स अपने कहाँ तक होंगे ऑन the upside के? पहला टारगेट होगा अराउंड 17,674 का, दूसरा टारगेट होगा 17,850 का पोजिशनली, ठीक है। वीक के वीक के टारगेट यहाँ पे मैं बता रहा हूँ। But on the down side में अगर निफ्टी ने ये वाला सपोर्ट तोड़ दिया, दैट इज 17,335, एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है 335 340, देन हम लोगों को एक डाउन ट्रेंड शुरू होगा। That would be first target around 17,270 का, second target would be around 17,175 का। ये चीज़ अपने को ध्यान में रखनी होगी। अगेन ये इंपॉर्टेंट लेवल्स आपको फोकस में रखने होंगे। बैंक निफ्टी की मैं बात कर लेता हूँ। बैंक निफ्टी में भी सिंपल है, looking at the data and OI data और जिस हिसाब से पोजीशन बनी हुई है, बैंक निफ्टी को मेरे को शॉर्ट तब तक नहीं करना है जब तक ये सीपीआर लेवल नहीं टूटता, या फिर एटलीस्ट मैं 37,700 तक का वेट करूंगा। 37,700 जब तक नहीं टूटता मैं बैंक निफ्टी को शॉर्ट नहीं करूंगा, क्लियर है। और जब तक 38,250 का लेवल नहीं टूटता है तब तक मैं बैंक निफ्टी को लॉन्ग नहीं करूंगा। आपको कुछ नहीं करना है बैंक निफ्टी में, रेंज है, हायर साइड पे जाता है कोई ब्रेकआउट फेलियर दिखे शॉर्ट करिए, लोअर साइड पे जाता है कोई ब्रेकडाउन फेलियर दिखे लॉन्ग कीजिए। जब तक इस रेंज में है रेंज को प्ले करते रहिए, रेंज के बाहर निकलेगा एक अच्छी फाइव मिनट की दो कैंडल क्लोज, फिफ्टीन मिनट की एक कैंडल क्लोज मिलेगी, ब्रेकआउट को प्ले कीजिए, सेम चीज़ ब्रेकडाउन को प्ले कीजिए। जब तक ये रेंज के अंदर है बैंक निफ्टी कुछ नहीं करना है, आपका पैसा खाएगा बैंक निफ्टी, प्रीमियम खाएगा और कुछ नहीं करेगा, ठीक है। तो ये आइदर साइड ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देने को तैयार है। एसबीआई के रिजल्ट्स पे किस तरीके से रिएक्ट करता है, देन प्राइवेट बैंक्स उस पर किस तरीके से रिएक्ट करते हैं, वो देखना इंपॉर्टेंट होगा मंडे के सेशन में। तो वो चीज़ अब आपको ध्यान में रखनी होगी। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी यार। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।